इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद।
क्या भारत और चीन के बीच रिश्तों पर जमी बर्फ पिघलने वाली है? क्या ब्रिक्स में भारत और चीन, इन दोनों के बीच फिर होने वाला है दोस्ताना? क्या चीन एलएसी पर कॉन्फ्लिक्ट वाले एरिया से पीछे हटने के लिए तैयार है, या एक बार फिर वो दोस्ती का दिखावा करके भारत के साथ दगा करने वाला है? नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। दोस्तों, सवाल बहुत सारे हैं और ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि भारत और चीन के बीच चार साल से चल रहे तनाव में नरमी आती नजर आ रही है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि भारत और चीन के बीच ताजा हो रहे समझौतों में कौन-कौन सी बातों पर सहमति बनी है। साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि आखिर चार साल से लद्दाख से लेकर सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश तक की सीमा पर तनाव पैदा करने वाला चीन आखिर इन समझौतों के लिए मान कैसे गया? क्या ये चीन की कोई मजबूरी है या फिर कोई और बात है? और किस तरह भारत की चीन के खिलाफ ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, इसकी पूरी एनालिसिस मैं आज के इस वीडियो में करने वाला हूं।
ये भारत की बहुत बड़ी जीत है, ये इंडियन डिप्लोमेसी की जीत है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रिक्स समिट के लिए रूस के कजान पहुंच चुके हैं, लेकिन उनके रूस रवाना होने से पहले ही भारत के विदेश मंत्रालय की तरफ से चौंकाने वाले बयान सामने आए हैं। भारत के विदेश मंत्रालय ने बताया कि चीन एलएसी पर साल 2020 से पहले वाली पोजीशन पर जाने के लिए तैयार है। इसके साथ ही एलएसी पर दोनों देशों की सीमाओं की गश्त पर भी सहमति बन गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कजान यात्रा और ब्रिक्स समिट से जुड़े प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भारत के विदेश सचिव Vikram Misri ने बताया कि भारत और चीन के बीच सीमा पर तनाव को कम करने के लिए सकारात्मक बातचीत हुई है।
I can share with you that uh, over the last uh, several weeks, uh, Indian and Chinese uh, diplomatic and military negotiators have been in close uh, contact with each other in a variety of uh, forums. And as a result of these discussions, uh, agreement has been arrived at on uh, patrolling arrangements along the line of actual control in the India China border areas, uh, leading to disengagement and a resolution of the issues uh, that had arisen in these areas uh, in uh, 2020.
इस बयान के ठीक बाद एनडीटीवी वर्ल्ड समिट में भारत के विदेश मंत्री ने भी चीन से हुए समझौतों की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि चीन 2020 के पहले वाली स्थिति के लिए तैयार है।
We reached an agreement on patrolling, uh, and uh, with that, uh, the uh, disengagement uh, That, you know, we have gone back to where the situation was in 2020, and we can say with that the disengagement uh, process with China, uh, uh, you can say has been completed. So, uh, so far, I would say uh, that's as much as I can share with you.
चीन ने भी इसकी पुष्टि कर दी है। चीन के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि भारत और चीन सीमा से जुड़े मुद्दों के समाधान तक पहुँच चुके हैं।
段时间以来，中 印双方通过 外交 和 军事 渠道 就中印边境的有 关问题保 持密切沟通。
Over a recent period of time, China and India have been in close communication through diplomatic and military channels on issues related to China-India border.
目前，双方已就有关 问题达成解决方案，中方对此予以积极 评价。
Now, the two sides have reached resolutions on relevant matters, which China speaks highly of.
下一步，中方将与印方 落实好 上述解决方案。
Going forward, China will continue to work with India to implement these resolutions.
关于你提到的双边会见。
तो इस बयान के क्या मायने हैं? मायने ये हैं कि चीन एलएसी पर अपने सैनिक पीछे हटाएगा। 2020 से पहले भारतीय सैनिक जिन इलाकों तक पेट्रोलिंग करते थे वहाँ तक फिर से पेट्रोलिंग करेंगे। डिसएंगेजमेंट की भी बात कही जा रही है, यानी चीन अपने सैनिक भी कम कर सकता है, जिसके बाद भारत भी अपनी फोर्स घटा सकता है।
इस समझौते में और किन मुद्दों पर दोनों देशों के बीच बात बनी उसकी जानकारी अभी सामने नहीं आई है, लेकिन यह जरूर कहा जा सकता है कि चीन का 2020 से पहले ही पोजीशन पर वापस जाना भारत की फॉरेन पॉलिसी और डिफेंस डिप्लोमेसी की जबरदस्त कामयाबी। आपको बताऊँगा कि चीन इस समझौते के लिए तैयार कैसे हुआ, लेकिन उससे पहले थोड़ी जानकारी आपको एलएसी के उन पॉइंट्स की दे देता हूँ जिन्हें लेकर भारत और चीन के बीच विवाद चल रहा है।
भारत और चीन के बीच विवाद का सबसे बड़ा मुद्दा गलवान है। 15 जून 2020 को भारत और चीन के सैनिकों के बीच में गलवान में ही हिंसक झड़प हुई थी। इस झड़प में भारत के 20 सैनिकों की जान चली गई थी। इसमें चीन के भी कई सैनिक मारे गए थे। चीन ने अपने 4 सैनिकों के मारे जाने की पुष्टि कर दी थी, लेकिन ऑस्ट्रेलियन अखबार द क्लैक्सॉन की रिपोर्ट में दावा किया गया था कि गलवान में चीन के करीब 40 फौजी मारे गए थे। वहीं रशियन न्यूज एजेंसी है तास, इसके मुताबिक इस झड़प में चीन के 45 सैनिक मारे गए थे। 1975 के बाद दोनों देशों के सैनिकों के बीच हुई यह पहली हिंसक झड़प थी। गलवान क्लैश के बाद दोनों देशों ने एलएसी पर न केवल अपनी फौज बढ़ा दी बल्कि तेजी से इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप करने लग गए। गलवान के अलावा देपसांग, हॉट स्प्रिंग, पेंगोंग और डेमचौक को लेकर भी दोनों देशों के बीच काफी तनाव बना हुआ था।
तो ये लद्दाख में एलएसी के वो पॉइंट्स थे जिनको लेकर दोनों देशों के बीच तनाव पैदा हो गया था। लेकिन सवाल तो ये है कि जब चीन ने 2020 और उसके बाद इन जगहों पर अपना दावा कर दिया था, उसकी फौज इन इलाकों में घुसपैठ करने लगी थी, वो एलएसी पर तेजी से अपनी ताकत बढ़ाने लगा था, लग रहा था कि अब हमला करेगा, तब हमला करेगा, तो अब क्या हो गया?
चीन कैसे पीछे हटने के लिए तैयार हो गया?
दोस्तों, भारत ने शुरुआत से ही इस विवाद को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने पर जोर दिया था। चीन के आक्रामक रवैये के बाद भी भारत ने लगातार बातचीत के रास्ते को अख्तियार किया। यह भारत के विदेश मंत्रालय की प्रेस रिलीज है। 21 फरवरी 2024 को जारी इस प्रेस रिलीज में बताया गया है कि तब तक भारत और चीन के कोर कमांडर्स के बीच में 21 राउंड की बैठक हो चुकी थी ताकि एलएसी पर तनाव को कम किया जा सके। दूसरी तरफ भारत डिप्लोमेटिक तरीके से भी लगातार चीन को समझाने में लगा हुआ था। इस साल जुलाई तक 16 बार दोनों देशों के बीच डिप्लोमेटिक चैनल के जरिए बातचीत हो चुकी थी।
तो क्या चीन भारत के इस मिलिट्री लेवल और डिप्लोमेटिक चैनल की तरफ से लगातार बातचीत की वजह से पीछे हटने और साल 2020 से पहले वाली पोजीशन पर जाने के लिए तैयार हुआ है? जी हां, बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं है। भारत के इस डिप्लोमेसी का चीन पर असर तो जरूर हुआ है, लेकिन इसके साथ ही चीन के पीछे हटने की और भी कई वजहें हैं। बताता हूं कि चीन का दिमाग क्यों दुरुस्त हुआ, या यूं कहें कि चीन का सॉफ्टवेयर कैसे अपडेट किया गया, ये समझिए।
पिछले चार साल से चीन और भारत के बीच एलएसी पर स्टैंड ऑफ बना हुआ था, लेकिन अब चीन लद्दाख में पीछे हटने के लिए तैयार है। दोस्तों, चीन की इस चाल के पीछे कई सारी वजहें हैं। एक एक करके आपको वो सारी वजहें समझाता हूं, इसको एनालाइज करता हूं। सबसे बड़ी वजह है चीन की अमेरिकी से बढ़ती टेंशन। साउथ चाइना सी में अमेरिका लगातार अपनी दखल बढ़ा रहा है। ताइवान, जापान, फिलीपींस को अमेरिका ने अपना पूरा मिलिट्री सपोर्ट दे दिया है। वो लगातार इन देशों के साथ मिलकर साउथ चाइना सी में नेवल ड्रिल्स करता रहता है। अमेरिका ने जापान और ताइवान के बीच में एक आइलैंड पर अपना मिलिट्री बेस भी बनाया हुआ है। तो चीन भले ही ताइवान, फिलीपींस या दूसरे देशों को कितनी भी घुड़की दे दे, लेकिन वो ये जानता है कि उसने जैसे ही कोई मिलिट्री ऑपरेशन लॉन्च किया तो उसका सामना सबसे पहले अमेरिका से पड़ेगा, जो उसके लिए आसान नहीं रहने वाला। चीन के लिए साउथ चाइना सी की प्रॉब्लम ज्यादा बड़ी है बनिस्बत कि भारत के लद्दाख का विवाद। भारत के साथ तनाव की वजह से उसे लद्दाख के एरिया में बहुत ज्यादा फोकस करना पड़ रहा है। चीन ने लद्दाख में एलएसी के पास साठ हजार से ज्यादा सैनिक तैनात किए हुए हैं। चीन लद्दाख में एलएसी के पास नई सड़कें और पुल बना रहा है और कई सुरंगें और रेल लाइन तक बिछा रहा है।
अब उसमें उसका भारी भरकम खर्च भी हो रहा है, क्योंकि लद्दाख में सड़कें बनाना, रेल लाइन बिछाना, पुल बनाना कोई आसान काम तो है नहीं। कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए बहुत सारे लोग लगते हैं, मशीनें लगती हैं। चीन के साइड से लद्दाख का एरिया और भी ज़्यादा मुश्किल है, दुरूह है, वहां कंस्ट्रक्शन और भी मुश्किल है। तो चीन एलएसी पर जो स्टैंड ऑफ है दोनों तरफ से भारी पड़ रहा था, जो स्टैंड ऑफ चल रहा था भारत के साथ उसका, उसकी फौज भी यहाँ डिप्लॉय थी और कंस्ट्रक्शन पर बहुत ज़्यादा पैसा भी झोंकना पड़ रहा था, जिसको कंटिन्यू करना चीन के लिए मुश्किल हो चुका था, क्योंकि इकोनॉमी पर असर पड़ रहा है, चीन की इकोनॉमी डाउन हो रही है और इस वजह से फिलहाल चीन ने अपने कदम पीछे खींचने का फैसला कर लिया।
और दूसरी वजह जो है वो है अमेरिका से बढ़ता, लगातार बढ़ता तनाव।
यूक्रेन वॉर को लेकर अमेरिका और रूस के बीच तनातनी है। चीन बैकडोर से रूस को सपोर्ट कर रहा है। अमेरिका ने रूस को हथियार बनाने में मदद करने वाली चाइनीज कंपनियों को बैन भी किया है। अमेरिका चीन पर पहले से ही कई प्रतिबंध लगाए बैठा है, जिसका असर चीन की इकॉनमी पर पड़ रहा है। वहीं इस लड़ाई में भारत तो किसी का सपोर्ट नहीं कर रहा, लेकिन वो रूस के साथ अपने रिलेशंस और ट्रेड दोनों को बनाए हुए है। भारत ने पिछले दो सालों में रूस से जमकर तेल खरीदा है और इससे लड़ाई और वेस्ट के तमाम सैंक्शंस के बाद भी रूस की इकॉनमी इससे मजबूत हुई है।
तो भारत और चीन का यह विवाद रूस के लिए भी सही नहीं है। यूक्रेन से उसकी लड़ाई के फिलहाल खत्म होने के आसार नहीं, बल्कि कई बार तो यह लगता है कि कहीं अमेरिका और नेटो फोर्सेस यूक्रेन की तरफ से मैदान में ना आ जाए और ये लड़ाई जो है वो बहुत ज्यादा फैल जाए, तो इस वजह से भी रूस अपना पलड़ा जो है वो मजबूत करना चाहता है। अब उसके साथ खड़े चीन और भारत ही एक दूसरे से उलझते रहें तो उसके लिए भी किसी तरह से ठीक नहीं होगा। तो यह हो सकता है कि रूस ने चीन पर भारत के साथ तनाव खत्म करने का दबाव डाला हो।
आपको याद होगा कि पिछले महीने भारत के एनएसए अजित डोभाल रूस गए थे। उन्होंने वहां रूस के प्रेसिडेंट पुतिन से मुलाकात की थी, लेकिन अपने इसी दौरे में उन्होंने मुलाकात की चीन के विदेश मंत्री वांग यी से। इस मुलाकात में डोभाल ने वांग से बॉर्डर टेंशन पर भी बात की थी। अब आप सोचिए कि रूस में भारत के एनएसए और चीन के फॉरेन मिनिस्टर के बीच चार साल से चले आ रहे स्टैंड ऑफ पर बात होना क्या इशारे करता है।
देखिए, इशारा साफ है कि रूस भारत और चीन के बीच के तनाव को कम कराने की कोशिशों में जुटा हुआ है और इसमें एक बहुत बड़ा पॉइंट ब्रिक्स का है, क्योंकि ब्रिक्स को माना जा रहा है कि भाई आप अमेरिका के खिलाफ आपने बनाया है और अगर वही अंदर से कमजोर दिखने लगे, अंदर आपस में मेंबर्स की पटती नहीं हो, तो भाई सामने वाले तो मजाक उड़ाएंगे ना, फिर आपका दावा कमजोर होगा। इसलिए भी ये वजह हो सकती है।
रूस 2024 के ब्रिक्स समिट को आयोजित कर रहा है। कजान में इसकी शुरुआत भी हो गई है। ब्रिक्स कोई स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप का प्लेटफॉर्म नहीं है, लेकिन इसे अमेरिका और अलायंस के खिलाफ एक नया सेंटर माना जाता है। एक्सपर्ट्स ये दावा करते हैं कि दुनिया की बड़ी इकॉनमी वाले देशों के जुड़ने से ब्रिक्स इकोनॉमिकली और डिप्लोमेटिकली अमेरिका को टक्कर दे सकता है। ब्रिक्स देश अपनी एक अलग करेंसी को लेकर भी बात कर रहे हैं और अगर ऐसा होता है तो ये अमेरिका के लिए बहुत बड़ा झटका होगा। दूसरी तरफ कजान में ब्रिक्स समिट को भी दुनिया रूस के शक्ति प्रदर्शन के तौर पर देख रही है, लेकिन जिस ग्रुप को अमेरिका और उसके अलायंस के खिलाफ इतना मजबूत बताया जा रहा है और उसी ग्रुप के दो बड़े साझेदार अगर आपस में बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट में उलझे रहें तो ग्लोबली इसका मैसेज बहुत बुरा जाएगा।
तो ये भी एक बहुत बड़ी वजह है कि चीन पर लद्दाख से पैर खींचने का दबाव पड़ रहा था और ब्रिक्स समिट शुरू होने के ठीक एक दिन पहले चीन ने 2020 की जो पहले वाली पोजीशन थी उस पर लौटने की भारत की शर्त मान ली।
As far as we are concerned, we were looking at that we want to go back to the status quo of April 2020. Point number one. Thereafter, we will be looking at disengagement, de-escalation, normal, normal management of line of actual control. And this normal management of line actual control will not just stop there. There are phases in that also. We are trying to restore the trust. How the trust will get restored? It will get restored once we are able to see each other and we are able to convince each other, look, the buffer zones which are there, which have been created, we are not creeping, and both have to reassure each other. Patrolling gives you that kind of advantage. So that's what is something which is commencing. And as we restore the trust, the other stages will also.
लेकिन भारत चीन की चालाकियों को भी अच्छी तरह से जानता है और समझता भी। भारत भी ये जान रहा है कि चीन लद्दाख से पीछे क्यों हट रहा है और वो कभी भी पलट सकता है। भारत के कई जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स ने भी कुछ इसी तरह की चेतावनी दी है।
नितिन पाई तक्षशिला इंस्टीट्यूशन के को फाउंडर और डायरेक्टर हैं। नितिन ने ट्वीट किया है, यह सुनकर अच्छा लगा कि भारत और चीन की सीमा पर तनाव को कम करने के लिए कुछ समझौते हुए हैं, लेकिन अभी इसकी खुशी मत मनाइए। बीजिंग के नीतिगत आचरण में ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे पता चले कि चीन के समग्र आक्रामक दृष्टिकोण में कोई बदलाव आया है। इसलिए रुको, नजर रखो, चौकन्ने रहो और झुकना मत। Tanvi Madan centre for Asia policy studies की सीनियर फेलो हैं। तन्वी ने लिखा है कि एक बार पहले भी ब्रिक्स समिट से ठीक पहले 2017 के डोकलाम क्राइसिस के खत्म होने की बात कही गई थी और तब पीएम मोदी चीन की यात्रा पर गए थे। तब भी चीन जियोपॉलिटिकल और पॉलिटिकल टेंशन से जूझ रहा था और आज भी वैसे ही हालात हैं।
तो भारत के एक्सपर्ट, भारत की सरकार, भारत के डिप्लोमेट्स और भारत की फोर्सेस भी इस बात को अच्छी तरह से जानती और समझती हैं। इसीलिए तो चीन की हर चालाकी को काउंटर करने के लिए पहले से ही तैयारी कर रही है। अब आपको एक मजेदार बात बताता हूं, वो ये कि इधर भारत और चीन के बीच चार साल से चल रहा ये जो स्टैंड ऑफ है वो खत्म हो रहा है, तो दूसरी तरफ पाकिस्तान के पेट में इसे लेकर दर्द उठने लगा है, मरोड़े उठने लगी।
पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक और पॉलिटिकल एनालिस्ट डॉक्टर कमर चीमा सवाल उठा रहे हैं कि भारत चीन के साथ तो अपना विवाद सुलझा रहा है, लेकिन पाकिस्तान के साथ अब वो अपने विवाद को सुलझाने की कोशिश नहीं कर रहा।
क्वेश्चन ये है, आज सुबह से जब ये चीजें मुझे पता चल रही हैं तो मैं इस थोड़ा स्टडी कर रहा हूँ कि why India wants a conflict resolution with China, but जब पाकिस्तान की बात आती है तो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन की बात नहीं हो रही, कॉन्फ्लिक्ट को मैनेज करने की बात हो रही है। So with the Chinese they are resolving the conflict, with the Pakistan they are managing their conflict. वो कश्मीर का हो सकता है, सर क्रीक का हो सकता है, वो कोई चीज भी हो।
ये दो टोटली डिफरेंट पॉलिसीज़ हैं और इसको जो है वो India जो है, भारत जो है, वो बिल्कुल दो डिफरेंट नुक्ता नज़र से देख रहा है बगैर किसी इबाम के। पहला तो इसमें जो क्लियर है, देखिए चाइना के साथ एक लिमिटेड एक डोमेन के अंदर उनकी क्लैश है और मोस्टली वो कंसंट्रेट करती है बॉर्डर्स अफेयर्स के और बॉर्डर के इर्द गिर्द, और उसके साथ जो एक हिस्टोरिकल रूट्स जुड़ी होती हैं जो किसी भी मूवमेंट को या अनरेस्ट को किसी तरीके से किसी आइडियोलॉजिकल स्कूल के साथ जोड़ती हैं, वो उसके साथ उस तरीके से जुड़ता नहीं। जो आखिरी इन लोगों के दरमियान माजी में इस तरह के क्राइसिस रहे हैं, हुआ वो वियतनाम के हवाले से हुआ हो या तिब्बत के हवाले से, सबसे मेन चीज़ जो एग्जाइल गवर्नमेंट इन एग्जाइल इन्होंने तस्लीम की और उसको बाकायदा एक वही शक्ल दी जो आज आपके बलोचिस्तान के अंदर मुख्तलिफ छोटी छोटी चीज़ों की आलदो के वो स्केल नहीं है, वो कुव्वत नहीं है, लेकिन उसका आइडिया उसी तरीके से है कि लोग अपने आप को अपने वतन से बाहर रिप्रेजेंट कर सकते हैं या एग्जाइल बना सकते हैं या अपनी हुकूमतों को अपोज कर सकते हैं, जो भी उसका इंटरनेशनल एक पूरी फ़िलासफ़ी है जिसके इर्द गिर्द घूमता है आपकी गवर्नमेंट इन एग्जाइल। तो उससे लेके अगर आप देखें तो वो सारे with the passage of time India ने, मैं समझता हूँ कि एक तरीके से उसको डिफ्यूज़ किया चाइना के साथ म्यूचुअल डायलॉग के साथ या अंडरस्टैंडिंग के साथ, और उसमें उनका फोकस ये रहा कि जी इस खित्ते में कहीं ना कहीं जो है वो अमन को बरकरार रखना ज़रूरी है। उस पर अमल कितना हुआ ये दूसरी बात है, लेकिन फोकस इस चीज़ पे रहा, जिस वजह से ये जो मामला था ये खुद ब खुद कार्नर पे चला गया, उसकी जगह बॉर्डर्स ने टेक ओवर किया, चूँकि वहाँ पे एक हार्ट इशू खड़ा हो गया जो कि बहुत बड़ा स्केल पे नहीं था। मतलब लोग दस्ती लड़ाई जिसको आप कहते हैं, दस्त ब दस्त लड़ते थे, असला भी नहीं है, तो ये एक तरह का आप समझ लें कि बहुत ही लोअर ग्रेड का एक कॉन्फ्लिक्ट था जिसको उन्होंने रिजॉल्व कर दिया और कर लेना चाहिए था।
तो वही पाकिस्तानियों का तो ये रोना धोना चलता रहेगा, उसका तो कुछ नहीं किया जा सकता। लेकिन भारत और चीन के रिलेशंस में सुधार आना, लद्दाख स्टैंड ऑफ का खत्म होना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, भारत के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और ये इस बात को भी साबित करता है कि भारत का ना केवल दावा सही था बल्कि उसका अप्रोच भी उसकी सही थी। लद्दाख में एलएसी पर घुसपैठ चीन की थी, चीन का पीछे हटना इस बात को साबित भी कर रहा है। भारत को मिली ये जीत उसकी बढ़ती ताकत और दुनिया को उसकी जरूरत भी साबित कर रहा है कि दुनिया को भारत की बहुत बड़ी जरूरत है। तो दोस्तों आज का एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और साथ में बेल आइकन जरूर दबाइए। और जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए, जिससे हमारे द्वारा अपलोड किए जा रहे हर वीडियो की जानकारी आप तक फौरन पहुंचे। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।